हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू अलो फ्यू इंग्लिस लिक्चर आज हम सभी हाइड्रोलिक्स के एक टॉपिक जिसमें हमें टोटल प्रेशर और सेंटर ऑफ प्रेशर डिटर्माइन करना है एक रेक्टेंगुलर प्लेन सर्फेस का जो की वर्टिकली इमर्जड है वाटर में और उसमें हमें टोटल प्रेशर और पोजिशन ऑफ सेंटर ऑफ प्रेशर डिटर्माइन करना है तो दोस्तों सबसे पहले हम सभी देख लेते हैं कि हमें कोश्चन क्या दिया हुआ है तो सबसे पहले कोश्चन पढ़ते हैं कोश्चन दिया है और एक्टेंगुलर प्लेन सर्फ determine the total pressure and position of center of pressure on the plane surface its upper edge is horizontal and 2 meter below the free water surface मतलब कि इसका जो upper edge है rectangular plate का वो पानी की सतह से 2 meter नीचे है तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि हमें क्या कि data दिया हुआ है तो यह पर दिया है width of rectangular plate is 2 meter and depth of rectangular plate is 3 meter और इसके साथ साथ यह भी हमें question में बोला गया है कि यह जो upper edge है वो हमारा upper edge water surface से 2 meter below है तो हम लोग नहीं आप लिखा है depth of plane edge from free water surface that is 2 meter तो हम सबसे पहले इसके चितर को समझेने की कोजिस करते हैं तो जैसा कि हमें question में दिया हुआ था कि इसका width है 2 meter और इसकी depth है 3 meter तो हम लोग नहीं यहां पर दिखाया है तो इस plate का इस rectangular plate का जब हम side view देखते हैं तो हमें ऐसी side view में प्राप्त होती है वह हम ऐसा centroid के नीचे होता है इसलिए यहां पर center of pressure है और इसकी position इस edge view में इस प्रकार दिखाई दही है और हम समझेने की कोशिज करते हैं क्या कि है एच बार और एच इस्टा है क्या तो फ्रेंट्स किसी भी free liquid surface से किसी भी plate जो होता है उस plate के center of gravity तक का जो distance होता है उसी distance को h bar का जाता है यानि कि depth of cg from free water surface तो यही है h bar और हम समझते हैं इस्टा आखिर है क्या तो दोस्तों कोई भी plate है वो जो किसी liquid में डूबी होती है तो उसके center of pressure की depth उस लिक्वीड की free water surface या फिर फ्री liquid surface से लो उसकी depth होती है वही होती है h bar यानि कि यहां पर दोस्तों यह free water surface है और इसका यह center of pressure है तो इन दोनों के बीच का जो distance है हम लोगों को इसमें calculate करना है total pressure और center of pressure तो हम सबसे पहले देखते हैं कि total pressure की आखिर formula क्या होती है तो हमें जैसा कि पता है total pressure की formula होती है w a h bar जहां w है specific weight of the liquid यहां पर water है इसलिए specific weight हो जाएगा 9.81 kN per meter क्यों और उसके बाद area एरिया हाँ पर rectangular हो जाएगा width into depth और यहां पर h bar जो कि आप देख सकते हैं कि free water surface से आखिर cg तक की क्या distance है हमें वो calculate करनी है तो अगर हम यह तीनो value determine कर लेते हैं तो हम center of pressure आसानी से प्राइट कर सकते हैं तो हम सबसे पहले दोस्तों यह बात जानते हैं कि position of the cg of a rectangular plate from its base मतलब कि यह जो cg है इस rectangular plate के base से इसके आखिर दूरी कितनी है उसे निकालने के लिए एक formula होता है वह formula होता है d by 2 यानि d हमारा दिया हुआ यहां पर 3 meter तो 3 by 2 करते हैं तो हमें 1.5 meter मिलता है यानि कि यहां से जो यहां तक की distance है वह है 1.5 meter जब यह distance है 1.5 meter और यह distance total है 3 meter तो दोस्तों यहां से भी इसकी distance हो गई 1.5 meter अब इसके साथ हम यह देखते हैं कि यह distance हमें दीवी थी 2 meter है पहले से question में दीवी थी और यह distance अब निकली हमारी 1.5 meter तो इन दोनों को योदि हम जोर देते हैं तो हमें यह h-bar की दूरी निकल जाती है pre-liquid surface से यानि कि 2 प्लस 1.5 that is 3.5 तो वही हम लोगों यहां पर लिका है depth of cg from pre-water surface that is 2 plus 1.5 that is h-bar equals to 3.5 meter और हम से भी जानते हैं कि rectangle का area होता है width into depth तो विर्थ दिया है 2 meter और depth है 3 meter तो यह हो गया 6 meter square और हम जानते हैं कि total pressure की formula होती है wa h-bar तो यहां पर water के state में specific weight हो गया 9.81 kN per meter q area हम लोगों ने determine कर लिया कि 6 meter square है और हम लोगों ने भी h-bar just calculate किया 3.5 meter तो इन सभी को जब हम calculate करते हैं तो हमें मिलता है 206.01 kN यह है kN तो यह में total pressure की value निकल कर आ गहीं यहां पर अखिर हम सभी यहां पर center of pressure कैसे निकाल सकते हैं तो दोस्तों आप सभी को पता ही होगा कि center of pressure की जो फर्मुला होती है वो center of pressure की फर्मुला होती है ig upon a h-bar प्लस h-bar center of pressure को represent किया यह था है h-star से और सबसे पहले हम देखेंगे कि आखिर ig होती क्या है तो ig जो है वह moment of inertia of any plate about its neutral axis तो यहां पर rectangular plate जो है उसका moment of inertia हो जाएगा ig की about bdq by 12 यह एक फर्मुला होती है दोस्तों तो विर्थ हमें दिया हुआ था इसके विर्थ दिवी हमें कि विर्थ है इसकी 2 meter और इसकी depth है 3 meter तो यहां पर हमें प्राप्थ हो जाएगी 2 into 3 की q upon 12 तो जब इसे हम calculate करते हैं तो हम ig के value ने करकाती है 4.5 m to the power 4 तो दोस्तों अब जब हम formula में इन सभी की value put करते हैं तो हम लोग सबसे पहले यहां पर ig की value put करते हैं ig निकल कर 4.5 तो 4.5 upon यहां पर area हम लोग ने calculate किया था 6 meter square और h bar हम लोग ने अभी just देखा था कि h bar जो है वो है 3.5 meter तो इन सभी की value जब हम इसमें put करते हैं तो हमें निकल कर आती है 0.214 plus 3.5 that is h star equals to 3.714 meter तो दोस्तों हम कर सकते हैं कि depth of center of pressure is at a distance of 3.714 meter from free water surface मतलब कि हमारा जो center of pressure है वो free water surface थे 3.714 meter की दूरी पर है यानि कि यह जो हमारी distance है वही distance हम लोग ने भी calculate किया है तो दोस्तों in other words हम इस answer को इस रूप में भी कह सकते हैं कि center of pressure is at a distance of 0.214 meter from centroid of the plate काने का मतलब दोस्तों कि यह जो centroid है इससे यह इतनी दूरी के distance पे जो है यहाँ पे यह center of pressure इस्थित है तो या तो हम इसे free water surface के term में कर सकते हैं या इसे यह कर सकते हैं कि यह CG से आखिर कि इतनी नीची है तो दोस्तों मैंने आपको इसका solution अच्छी तरीकी से बता दिया है उम्मीद है कि आप लोग को यह पूरी अच्छी तरीकी से समझ में आ गया होगा तो दोस्तों मिलते हैं हम अगले वीडियो में